है अज़ो गाइज आज हम बनाने वाले हैं जूस तो इसके लिए हम लेगे औरेंज बहुर सारी यहां पर मैंने 5 ओरेंज ली है छोटी वाली और इसके अलग-अलग पार्ट में इसे एस तरह से निकाल दिया है और इस तरह से मैंने इसके बीज को निकाल दिया है आप देख स पिते हो अगर आपको पता होगा तो यह चर्था करवा लगता है तो तो इसकी वजह है कि हम उसके बीज को नहीं निकालते हैं ताकि उसके वजय वजेंज है थोड़े ताइम के बाद करवा लगने स्टार्ट हो जाता है तो इसलिए ये प्रोसेस बहुत इंपोर्टन है यहां पर मैंने आइस क्यूब लिये है और थोड़े से चिनी ली है टू टैबल स्पून जितनी आप चिनी को आप अप्शनल ले सकते हो अगर आपकी जो औरेंज ह इसे वह बहुत मिथी है तो चीनी मत अट करें ऐसे ही आप इसे बना सकते हो अमने यहां पर आइसक्यूब एड़ कर दिया है और उसके बाद सारे औरेंज इसमें डाल देगे और उसके बाद इसे हमें मिक्सि में पीस लेना है तो इसे हमें मिक्सी में अच्छी तरह से पीस लिया है आप देख सकते हो अब इसको प्रोसेस यह है कि इसे हमें चनी में चान लेना है ताकि जो एक्सिस जो कच्रा होगा वो इसमें से आसानी से निकल जाएगा तो इस तरह से हम इसे चान लेगे आप देख सकते हो कितना जाग वाला जूस बना है हमारा यह बहुत ही जाग ताकि अगर इसमें अच्छा सा जो प्यूरी है वो निकल जाए तो इस तरह से हमें ज्यूस रेदी कर लिया है यह कच्रा हमारा निकल गया है उसे हमें फैक डेना है तो हमारा ज्यूस फ्रेंस रेदी हो गया है इसे हम सव करेगे बहुत ही अच्छा ज्यूस बनके रेदी और फर्स ताइम आया हो मेरी चैनल पर तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करें सपोर्ट करें मेरी इस चैनल को ऐसे ही अच्छे-च्छे मज़ेदार वीडियो के साथ मैं आती रहती हूं तो मेरी चैनल पर बने रही है फ्रेंड्स चलिए पी लेते हैं अभी जूस एक द और ता घ्डा बाई थैंक यों मुदिताय जाया है और झाल दो तो प्लीज आया है झाल को सब्सक्राइब को सब्सक्राइब करें आती हं चैनल पर टेंटे करें सुम्दार को सत्ता पुछश मेरी ढाई पर टेंट्स